दोस्तों, आज की वीडियो में हम Zerodha application में Cover Order किस तरीके से प्लेस करनी है इसके बारे में एक ट्यूटोरियल देखने वाले हैं। मैं एजुकेशनल पर्पज़ ये वीडियो बना रहा हूँ तो ज़्यादा क्वांटिटी नहीं बाय कर रहा हूँ और रैंडम कोई भी स्टॉक यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ। तो ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है इंट्राडे ट्रेड करने के लिए, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि प्रोसेस कैसे की जाती है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं वॉच लिस्ट में बहुत सारे स्टॉक मैंने यहाँ पे ऐड करके रखे हैं। अब टाटा मोटर ये जो स्टॉक है इसके ऊपर मैं एक बाय पोजीशन बना के आपको दिखाने वाला हूँ कि Cover Order इसमें कैसे लगाया जाता है। अब Cover Order फायदा क्या है, Cover Order में आप स्टॉप लॉस और बाय ऑर्डर एक साथ लगा सकते हो, मतलब एक साथ आप दो ऑर्डर यहाँ पे प्लेस करते हो, आपका बाय भी हो जाएगा और आपका स्टॉप लॉस भी प्लेस हो जाएगा। तो सबसे पहले हम स्टॉक को सिलेक्ट करते हैं, बाय के ऊपर क्लिक करना है। ये ऑर्डर जो है Cover Order पर्टिकुलरली यहाँ पे आपको दिखाई देगा, रेगुलर के बाजू में ये कवर का ऑप्शन दिया जाता है। ये ऑर्डर सिर्फ इंट्राडे में प्लेस कर सकते हो आप, डिलीवरी या किसी और पोजीशन में नहीं प्लेस कर सकते, नहीं प्लेस कर सकते। आप एफ एन ओ में भी ये ऑर्डर प्लेस कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन सिर्फ इंट्राडे में आपको वो ट्रेड लेना पड़ेगा। बाय के लिए हो या फिर सेल के लिए, यानी कि शॉर्ट सेलिंग में भी आप Cover Order प्लेस कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं आती है। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं प्राइस चार सौ बाईस रुपये है, करंट प्राइस जो है वो यहाँ पे चार सौ बाईस रुपये पैंतालीस पैसे के आसपास चल रही है। तो आप मार्केट टाइप लिमिट भी सिलेक्ट कर सकते हो या मार्केट भी सिलेक्ट कर सकते हो। मार्केट सिलेक्ट करोगे तो करंट मार्केट पे बाय हो जाएगा, लिमिट सिलेक्ट करोगे तो आप प्राइस को निगोशिएट कर सकते हो और कम प्राइस में इसे बाय कर सकते हो। अब यहाँ पे क्वांटिटी में लिख लेता हूँ पाँच। अब क्योंकि ये Cover Order है और इंट्राडे की ऑर्डर है तो मुझे फाइव एक्स का यहाँ पे लेवरेज मिल रहा है, तो मेरा चार सौ बाईस रुपये में पाँच स्टॉक बाय हो रहे हैं। अब यहाँ पे आपको एंटर करना होता है स्टॉप लॉस। स्टॉप लॉस आप एंटर करते हो स्टॉप लॉस ट्रिगर के सेक्शन में। आप कितना लॉस एक पर्टिकुलर ट्रेड में सहन कर सकते हो उसके ऊपर आपका स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। हालांकि ये स्टॉप लॉस जो है वो चार्ट के ऊपर लगाना चाहिए, जो भी सपोर्ट लेवल आपका रहेगा उसके नीचे आपका स्टॉप लॉस रहता है। तो मैं यहाँ पे पांच क्वांटिटी के हिसाब से मैं यहाँ पे तय कर रहा हूँ कि चार सौ पंद्रह के नीचे अगर स्टॉक आ जाता है तो मुझे क्या करना है, उससे अगर नीचे प्राइस आती है तो मुझे लॉस सहन नहीं करना है। मतलब चार सौ बाईस से चार सौ पंद्रह तक अगर, अगर स्टॉक आ जाता है तो उसके नीचे आता है तो मुझे लॉस उतने ज़्यादा नहीं सहन करना है, तो मैं उतने में ही कटने वाला हूँ और उतने में ही मेरा जो पोजीशन है वो स्क्वायर ऑफ होना चाहिए। तो मैं इसलिए यहाँ पे चार सौ पंद्रह का ट्रिगर लगा रहा हूँ। अब क्या होगा, अगर मार्केट ऊपर बढ़ता है तो मुझे प्रॉफिट हो जाएगा, लेकिन मार्केट अगर नीचे आता है, चार सौ अठारह तक आ गया, चार सौ सत्रह तक आ गया, तो मुझे क्या होगा, लॉस होगा। लेकिन मेरा लॉस यहाँ पे कट कहाँ होगा, चार सौ पंद्रह पे कट हो जाएगा, मैं एग्जिट हो जाऊंगा इस पोजीशन से। सो, इसीलिए मैं यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के काम करना चाहता हूँ। तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, मार्केट सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि मुझे आपको पूरा एग्जीक्यूशन करके दिखाना है, तो मैं यहाँ पे वेट नहीं करूंगा, मार्केट के ऊपर एग्जीक्यूट कर दूंगा। स्वाइप टू बाय कर देंगे तो ऑर्डर हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो गया है, दिखाई दे रहा है। ऑर्डर आपको देखना है इस सेक्शन में, जैसे ही आप ऑर्डर पे जाओगे तो आपको यहाँ पे दिखेगा Tata Motors five stocks buy completed.
अब ओपन ऑर्डर में भी एक ऑर्डर पेंडिंग दिखाई दे रहा है, वो कौन सा ऑर्डर है? हमारा बाय ऑर्डर जो है यहाँ पे कंप्लीट हो गया है और ओपन में हम जाएंगे तो ट्रिगर जो हमने स्टॉप लॉस लगाया था 415 का, वो यहाँ पे सेल के लिए हमारा पेंडिंग दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हैं cover order S L M stop loss market, market हमारा ऑर्डर लग गया है स्टॉप लॉस का। अब अगर स्टॉक यहाँ से नीचे आता है तो मुझे यहाँ पे लॉस होगा और 415 पे जैसे ही स्टॉक आएगा मेरा ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा, मैं इस स्टॉक से निकल जाऊंगा और मेरा उससे अगर स्टॉक नीचे गिरता है तो लॉस नहीं होगा, यहीं पे मेरा एग्जिट हो जाएगा। आपकी पोजीशन अगर आपको देखनी है तो पोर्टफोलियो में आपको जाना है, पोर्टफोलियो में आपको पोजीशंस ये जो सेक्शन दिखाई दे रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। अब फिलहाल आप देख रहे हो कुछ दो रुपये पच्चीस पैसे का लॉस हो रहा है, लेकिन मुझे आप यहाँ पे कोई टेंशन नहीं है क्योंकि 415 के ऊपर मैंने क्या लगा रखा है, यहाँ पे स्टॉप लॉस लगा के रखा है, तो मुझे कोई टेंशन नहीं है। अगर प्रॉफिट में आता है, मैं यहाँ पे प्रॉफिट में आ जाता हूँ और जैसे कि आपको पता है तीन बज के पंद्रह मिनट पे ही मुझे स्क्वायर ऑफ करना पड़ेगा क्योंकि उसके बाद ऑटो स्क्वायर ऑफ हो जाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे प्रॉफिट पे आ जाता हूँ तो यहाँ से एग्जिट आपका नहीं होगा, यहाँ पे आपको बोला जाएगा कि कवर ऑर्डर से एग्जिट करो। तो आपको एग्जिट अगर करना है, प्रॉफिट में आते हो और आपको एग्जिट करना है तो ऑर्डर में आके ये जो पर्टिकुलर ऑर्डर है वो आपको एग्जिट करनी पड़ेगी, वो आपकी मार्केट प्राइस के ऊपर एग्जिट हो जाएगी। या फिर आप मॉडिफाई करके यहाँ पे स्टॉप लॉस जो है वो ट्रेल भी कर सकते हो। मैन्युअली करना पड़ेगा आपको स्टॉप लॉस अगर ऊपर लेके आना है। अगर आप दो रुपए ऊपर प्रॉफिट में चले जाते हो तो आपका स्टॉप लॉस अगर 417 पे आना है आपको तो मॉडिफाई के ऊपर क्लिक करना होगा और मैन्युअली आपको ये मॉडिफिकेशन करना होगा। इसको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कहते हैं, लेकिन ये ऑटोमेटिकली नहीं होगा, मैन्युअली करना पड़ेगा। तो अगर एग्जिट करना है, प्रॉफिट हो गया है, बाहर निकलना है तो एग्जिट यहाँ से करना पड़ेगा, ना कि पोजीशन से आपको एग्जिट करना पड़ेगा। तो फिलहाल देखते हैं, दो रुपए का लॉस पचास पैसे पे आ गया है, तो जैसे ही प्रॉफिट में आता है मैं एग्जिट इस स्टॉक को कर दूंगा। अभी बजे है ग्यारह बज के पंद्रह मिनट, तीन बज के पंद्रह मिनट तक का मेरे पास वक्त है, तो देखते हैं, वेट करते हैं और प्रॉफिट में अगर आता है तो एग्जिट कर देते हैं। फिलहाल के वीडियो में इतना ही। कवर ऑर्डर कैसे प्लेस करते हैं, उसके क्या-क्या फायदे हैं, मैंने इस वीडियो में आपको सारी चीज़ें बता दी है। उसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट में मुझे पूछ लेना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, वीडियो को लाइक करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब करना। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।